होटेल ये रेस्टरेंट से भी अच्छा दम आलू घर पे बनाए वो भी बिना प्याज ले सुनके एकदम क्रीमी टेक्शर वाला बहुत ही जबरदस और बहुत ही सिंपल तरीके से आलू की ये सबची गरमा गरम पूरी पराठे के साथ मिल जाएना तो खा के दिल खुश हो जाएगा बहुत ही आसान है बनाना और स्वात बहुत ही जबरदस तो इसे बनाने के लिए हमें क्या करना है कि उबले हुए आलू ले लेना है तो यहाँ पे मैंने 500 ग्राम उबले हुए आलू लिये हैं आलू का छिलका निकाल ले और इसके बाद इसे दो टुकड़ों में काट ले ये देखे ऐसे अब इन आलू को हम हल्दी लाल मिर्च और नमक से कोट कर देंगी उससे क्या होगा जब हम इसे फ्राई करेंगे तो इसके उपर की लेर जो है वो कलरफुल दिखेगी साथ ही साथ जल्दी क्रिस्पी होगी अगर सिप उबले हुए आलू फ्राई करेंगे न तो वो टूटने ही लगते हैं तो जब भी आप आलू को फ्राई करें तो हल्दी लाल मिर्च और नमक ऐसे मिला के और अच्छे से कोट करतें और उसके बाद फ्राई करें तो मसाला जो है वो आलू के उपर अच्छे से सेट हो जाता है और यह उपर से बहुत ही क्रिस्पी दिखता है अब हम इस फ्राई किये हुए आलू को एक प्लेट में निकाल लेंगे और सेम पैन में एक चमस्तिल वापस डाल देंगे इसमें हम डाल देंगे 4 हरी मिर्च, 2 इंचे दरक, 10 काज़ू डाल दे और उसके पार टमाटर ढाल देंगे लसवन हम इसमें नहीं स्तिमाल करेंगे और प्याज भी नहीं तो यहां पर टमाटर डालने के बाद थोड़ा सा नमक डाल दे और इसके बाद इसे 2-3 मिनट के लिए भून ले जैसे यह टमाटर पक चाहेगा हम गैस को बंद करेंगे और इसे ठंडा हो जाने देंगे जब यह टमाटर अच्छे से ठंडा हो जाएगा तब हम इसे निकाल के और इसका एक पेस्ट बना लेंगे तो यहाँ पे मैंने इसे ठंडा कर लिया है ग्रैंडिंग जार में निकाल लें और ठंडा होने के बाद ही मिकसर को चलाए गरम पीसेंगे तो ठककन से पूरा जो मसाला है वो बाहर आने लगेगा तो यह काम आप नहीं करें इसे ठंडा हो जाने दे उसके बाद पीसे तो यहाँ पे मैंने इसे ठंडा करके पीस लिया है यह देखे अगर यह नहीं पीस रहा है तो आप थोड़ा सा पानी एड़ कर सकते हैं अब हम सेम पैन में तीन चमच तेल करम करेंगे इसमें हम डाल देंगे आदी छोटी चमच जीरा साथ में ही थोड़ा सा दाल चीनी डाल दे दो बड़ी लाइची ऐसे क्रश करके या तोड़ के डाल दे और दो तेजबता डाल देंगे हम इन सब को अच्छे से भून ले ताकि इसका जो फ्लेवर है वो तेल में आ जाए अब हम इसमें आदी छोटी चमच हल्दी का पाउडर, डेर छोटी चमच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे मैं यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च का इस्तमाल कर रही हूँ तेल बहुत जादा गरम नहीं हूँ इस बात का ध्यान रखे जब आप लाल मिर्च या हल्दी डाले दो इसके बाद यह पेस्ट डाल देंगे जो हमने बना के रखा है और पेस्ट को हम अच्छे से मिला देंगे तो यहाँ पे हमारा मसाला पेस्ट अच्छे से मिक्स हो गया है अब हम पैन को कवर कर देंगे और इसे 3-4 मिनट तक पकने देंगे जैसे ही मसाला हमारा अच्छे से भुन जाएगा हम क्या करेंगे इसमें जीरा धनिया पाउडर डालेंगे अभी तक हमने इसमें जीरा धन्या नहीं डाला है तो यहाँ पे इस से अच्छे से मिलाने के बाद हम इसमें एक छोटी चमच धन्या पाउडर डाल देंगे आधी छोटी चमच जीरा पाउडर और साथ में ही आधी छोटी चमच गरम मसाला पाउडर सब को अच्छे से मिला दे दियान रहे धनिया की कॉंटिटी जीरा से डबल रखनी है अब हम इसे दो मिनट और पकाएंगे ताकि मसालों का जो कच्छापन है वो निकल जाए तो यहाँ पे हमने सारे मसाले और पेस जो है वो अच्छे से पका लिये है यह देखे यह पेंस से अलग दिख रहा है मतलब मसाला हमार अच्छे से बुन गया है तो यहाँ पे हमें एड करना है दही तो दही डालने के पहले गयास को बंद कर दे और मसाला को थोड़ा ठंडा हो जाने दे तीन से चार चमर्स दही ले और इसके बाद जब मसाला ठंडा हो जाएगा तब इसमें मिक्स कर दे दही डालने के बाद इसे अच्छे से मिला दे अगर मसाला आपका बहुत ज़्यादा करम रहे और गैस ओन रहे तो कभी कभी दही जो है वो फट जाती है इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि दही जो है वो मसाला को ठंडा करके डाले दही डालने के बाद इसे अच्छे से मिला दे और गैस को ओन कर दे अब हम इसे चार से पांच मिनट पकने देंगे चार से पांच मिनट बाद आप देखेंगे कि यहाँ पर मसालो का कलर बहुत ही बड़िया आ गया यह देखें तब हम यहाँ पर डाल देंगे पानी तो पानी हमें यहाँ पर दो कब डालना है पानी डालने के बाद हमें इसमें नमक अभी तक हमने नहीं डाला है दियान रहे आलो को मेरिनेट करते वक्त हमने नमक का इस्तमाल किया था अब हम इन सब को अच्छे से मिला देंगे और उसके बाद करी में उबाल लाने का इंतिजार करेंगे तो यहाँ पे पैन को कवर कर दे और गैस का फ्लेम हाई कर दे आदे मिनट में ही यह पानी जो है वो उबल जाएगा तो यहाँ पे हमारी करी जो है वो अच्छे से उबल गई है यह आप देख सकते हैं तब हम यहाँ पे यह फ्राई किया हूँ अलू डाल देंगे और इसके बाद इसे अच्छे से मिला देंगे अब हम इस दमालो को ढख देंगे और 5-6 मिनट धीम याज पर पकने देंगे तो यहाँ पर हम क्या करते हैं कि पैन को कवर कर देते हैं और घड़ी देखके 5 मिनट धीम याज पर पका लेज़े पांच मिनट बाद मैंने पैन का ढखन अटाया और यहां पे आप देखेंगे न कि करी का कलर कितना बढ़िया है यह देखे तो लास्ट में गैस बंद करने से पहले हमें इसमें डाल देना है धेर सारा धन्यापत्ता और उसके बाद गैस को बंद कर दें तो यह हमारी सबजी जो है वो बंद के तियार हो गई है आप चीए तो थोड़ा सा फ्रेश क्रीम इसके उपर ऐसे गर्णिशिंग के लिए यूज़ कर सकते है तो यह सबजी का कलर और लुक दोनों चेंज हो जाएगा और स्वाद भी बहुत अच्छा हैगा तो लग रहा है ना जवरदस्ट तो यह हमारी बिना प्याज लैसुन वाली दमालो की बहुत ही मज़िदा रेसिपी बन के तियार है आप इस आलो की सबजी को एक बार जरूर बनाए यह आपकी फैमली को बहुत पसंद आएगा और रेसिपी ट्राइ करने के बाद आप मुझे कमेंट शेक्शन में जरूर बताएगा बहुत ही अमेजिन बनाएगा मेरे कहने पे आप इस रेसिपी को जरूर ट्राइ करेगा ओ नहीं यह नहीं